नमस्कार आप सब कैसे हैं आज की वीडियो में बात करते हैं कि as a parent आप अपने बच्चे की टीचर के साथ अच्छा रिलेशन्शिप कैसे डिवेलब कर सकते हैं इस वीडियो में आपको त्रीन स्ट्राटेजिज बताऊंगी जिससे आप एक positive harmonious relationship अपने बच्चे की टीचर के साथ डिवेलब कर सकते हैं मैं बहुत साल तक teacher थी 20 year plus तक teacher थी और मैं अपने personal experience से कह सकती हूँ कि teaching एक ऐसा profession है जो हमें इतना कुछ देता है और हमारे बच्चों की life को बहुत positively impact करता है मैं ये मानती हूँ आप सब को वो एक teacher या दो teachers याद होंगी जिन्होंने आपको बहुत positively influence किया एक mother के बाद teacher का influence बच्चे पे सबसे जादा होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि teacher का job आसान job नहीं होता she is a mother at home in all probability she is working with 40 children 25 to 40 children in a classroom हम से हमारे बच्चे घर पे संभाले नहीं जाते तो क्या आप imagine कर सकते हैं कि एक teacher के लिए वो 25 या 40 या 30 बच्चे एक classroom में manage करना कितना challenging है जब आप अपने घर में अपना काम का ध्यान रखते हो आप अच्चे से काम करते हो you feel very good when somebody appreciates you तो आज वो तीन चीज़ें क्या हैं जिससे आपकी relationship आपके बच्चे की teacher से better हो सकता है जो third point है वो last में मैं बताऊंगी वो सबसे important है तो वीडियो को enter देखना मत भूलिएगा अब पहला point आपने kindness word तो सुना ही होगा आपने empathy word तो सुना ही होगा आप जब अपनी mind में किसी के लिए kindness का attitude रखते हैं तो आप हमेशा बहुत positive space में रहते हैं तो क्या आप अपनी teacher, अपने बच्चे की teacher के लिए एक kind attitude रख सकते हैं आप ये imagine कर सकते हैं, सोच सकते हैं कि उस particular male teacher या female teacher के लिए कितना काम है, कितना challenges हैं उसको उस class को manage करने के लिए उसको papers भी check करने हैं, उसको syllabus भी पूरा करना है उसने report cards भी बनाने हैं, उसने extra curricular activities भी रखनी हैं और ये सब करते हुए उसको classroom के अंदर ऐसे जाना है जैसे उसको जंदगी में कोई problem ही नहीं हो What a challenging task, लेकिन जब हम अपनी बच्चे की teacher की तरफ एक kindness का attitude रखते हैं तेन वी respect the teacher and we also teach our children to respect and honor their teachers Second thing, एक positive or harmonious relationship develop करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमें ये तो पता हो कि हमारे बच्चे की teacher कौन है, उनका नाम क्या है, उनकी personality कैसी है उसके लिए parent-teacher meeting attend करना अत्यंत आवश्यक है मैंने एक video बनाया है इसका description link में उपर दे दूँगी about the five questions you need to ask the child's teacher when you go to a parent-teacher meeting Parent-teacher meeting क्यों important है? Parent-teacher meeting इसलिए important है क्योंकि वो एक ऐसा environment है जहां आप अपनी बच्चे की teacher से एक relationship develop करते हैं आप उनको जाकि ये बताते हैं Hello, I am the parent of this and this child आप बताईए आपको मेरे बच्चे से लेकर क्या challenges face हो रहे हैं In contrast to that, the teacher can tell you कि ये challenges हैं जो मैं face करती हूँ आपके बच्चे के साथ दोनों का motive, चाहे वो parent हो चाहे वो teacher वो एक ही है वो ये है कि बच्चा progress करें बच्चा पढ़ाई में अच्छा करें बच्चा अपनी personality development में अच्छा करें बच्चा अपनी value systems को समझे और आगे तरक्की की तरफ बढ़े Parent Teacher Meeting ये कैसा forum है जहां पर you both come together and at the same time you can discuss, engage with each other and find out solutions to the challenges the child is facing तीसरा और सबसे important note point जो मैंने आपको सबसे पहले बताया था A note of appreciation क्या आपने कभी अपनी बच्चे की teacher के कोई note लिखके भेजा है कि ma'am thank you for your hard work या आपने कभी उनको verbally appreciate किया है एक whatsapp group में message डाला है thank you ma'am for all the hard work that you do इतना मेहनत करने वाले जो लोग हैं हमारी जंदगी में जो हमारे बच्चों की जंदगी को सवारते हैं उनको appreciate करना तो बनता ही है ये चोटी चोटी चीजें हमारी जंदगी को खुबसूरत बनाती हैं तो हम इनको क्यों नहीं गरते हैं अगर आपको कोई appreciate करता है तो आपको अच्छा नहीं लगता it makes your day आपको बच्चे की जिम्मेदारी उतनी ही है जितनी आपकी बच्चे की टीचर की है आजकल के parents का attitude उतनी है तो स्कूल में भेज दिया अब पढ़ाई की जिम्मेदारी बच्चों की टीचर की है उसके behavior की टीचर की है उसके development की टीचर की है No Teacher is second in command You are the first commander chief How your child behaves, develops is primarily your responsibility मैं उमीद रखती हूँ आपको ये तीन strategies follow करने में कोई मुश्किल नहीं होगी आप comment section में लिखें आपने इनको follow किया तो क्या हुआ I can guarantee it will have an extremely positive impact in your child's life and in your child's teacher's life अगर आपको ये content पसंद आए तो इसको जरूर like करें और share करें At the same time, you can follow me on Instagram at Dr. Nalini Thaneja उसका जो content है, मैं अलग बनाती हूँ तो उसको जरूर follow करें आपके mind में कोई questions है Parenting को लेके, Personal Development को लेके Finances को लेके आप comments में लिखिए and I will make sure that I will take that idea from your question and make a video around it आज के लिए इतना ही दवसकार